हेलो दोस्तों, IGNOU की तरफ से आपके लिए लेटेस्ट अपडेट रिलीज़ की गई है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। सो उसके बारे में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। मेक श्योर आप वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन रखिएगा। IGNOU से जुड़ी हुई सभी जानकारी आपको चैनल पर समय समय पर देखने को मिलती रहेगी और एग्जाम टाइम में आपको फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स की वीडियो भी जरूर देखने को मिलेगी जो आपके एग्जाम्स में बहुत हेल्पफुल होने वाली है। सो फ्रेंड्स, IGNOU की तरफ से एक न्यू अपडेट आई है जो है आपके री रजिस्ट्रेशन को लेकर। जब आप एडमिशन पोर्टल ओपन करेंगे तो आपको लास्ट में री रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन नजर आएगा, आपको उस पर क्लिक करना है तो आपके सामने री रजिस्ट्रेशन का पोर्टल ओपन हो जाएगा। सो, यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं re registration for January 2025 session. So IGNOU की तरफ से फ्रेंड्स आपको मौका दिया गया है फिफ्टींथ ऑफ जनवरी 2025। सो आपको लगभग 45 डेज का मौका दिया गया है अपने आप को रजिस्टर कराने का जनवरी सेशन में। सो ये फ्रेंड्स जो प्रक्रिया है, जो ये प्रोसेस है वो कल से ही स्टार्ट हुआ है। IGNOU की तरफ से कल ट्विटर पर नोटिफाई किया गया था और पोर्टल को अपडेट नहीं किया गया था। पोर्टल को फ्रेंड्स आज सुबह ही अपडेट किया गया है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। सो आपको स्क्रॉल डाउन करना है, चेक बॉक्स पर क्लिक करना है, I have read and understood the instructions given above and proceed for the registration पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर फ्रेंड्स आप यूज एनरोलमेंट नंबर लिखना है, देन पासवर्ड लिखना है। ये समर्थ पोर्टल का फ्रेंड्स लॉगिन है। जब आप समर्थ पोर्टल में लॉगिन करेंगे तो आप अपने आप को रजिस्टर करा सकते हैं। सो ये बिग अपडेट है फ्रेंड्स, IGNOU की तरफ से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गया है, बट अभी आप रजिस्ट्रेशन कराने में कोई भी जल्दी ना करें क्योंकि रजिस्ट्रेशन के पोर्टल में कोई एरर भी हो सकता है, तो आप वेट करें। जैसा कि फिफ्टींथ ऑफ जनवरी तक का समय दिया गया है और जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो दिसंबर एग्जामिनेशन में बिजी हैं वो एग्जामिनेशन के बाद ही अपने आप को रजिस्टर कराएंगे, बिकॉज अभी वो सब एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन में बिजी हैं। फ्रेंड्स, अगर आप भी दिसंबर एग्जामिनेशन में अपियर कर रहे हैं और आप अपने लिए बेस्ट हेल्प बुक चाहते हैं, अभी तक आपने अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं की, तो आप परचेज कर सकते हैं Gullybaba डॉट कॉम से। फ्लैट 50% पर आपको डिस्काउंट अवेल कराई जा रही है। जल्द ही ये ऑफर खत्म होने वाला है। The offer is ending soon and also you are getting additional 10% discount on the purchase of more than 1000 rupees MRP. So अगर आप ये अवेल करना चाहते हैं तो आप ज़रूर कर सकते हैं, बहुत ही बेनिफिशियल आपको रहने वाला है। साथ ही साथ आपके एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन बहुत अच्छी तरह से हो जाएगी क्योंकि इसी बुक में ही आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स और साथ ही साथ sample paper and guess paper भी आपको मिलने वाले हैं। अब बात करते हैं रजिस्ट्रेशन की, तो इसी पोर्टल से आप अपने आप को रजिस्टर करा सकते हैं। डायरेक्ट लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। साथ ही साथ फ्रेंड्स, स्टूडेंट्स की क्वेरी है एडमिशन को लेकर, तो एडमिशन अभी ओपन नहीं हुए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर एडमिशन पोर्टल हम ओपन करते हैं तो अभी जुलाई सेशन का ही यहाँ पर मेंशन किया गया है, जिसकी लास्ट डेट थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर थी। सो जल्दी एडमिशन्स भी ओपन कर दिए जाएंगे। जैसे ही एडमिशन्स ओपन होंगे हम आपको वीडियो के जरिए जरूर नोटिफाई करेंगे। साथ ही साथ फ्रेंड्स, कौन कौन से स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं re registration for the January 2025 session, इसकी वीडियो भी जल्द ही चैनल पर आने वाली है, तो आप चैनल के साथ जरूर बने रहें। सो आई होप ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। ये क्विक अपडेट हम आप सभी के लिए लेकर आए थे। So thank you for watching the video till end. See you soon in the next video.